हालो फेंट्स वीडियो में हम लोग HTML forums के बारे में जानेगे वेबसाइट में हम लोग forums का यूज़र से डाटा लेने के लिए करते हैं इसके लिए सब से पहिले हम लोग forum tag का व्योड करकर close करते हैं और forum tag के अंदर बहुत सारे tag आते हैं बहुत सारे elements आते हैं इंपुट टाइप में बहुत सारे टाइप है पर यजू पाचों अभी दिखा सिंगर लाइन टेक्स इन फिल्ड एक सिंगर लाइन का टेक्स इंपूड फिल्ड के लिए बनाए गाइगा है बॉक्स इन्पूड टाइब रेडियो बॉटन डिस्प Hz ए for selecting one of many choice मतलब इसका प्योग हम लोग करते हैं अगर चार पर छोट च्वाइस दिया हुआ है वहाँ पर कोई एक च्वाइस सेलेक्ट करने के लिए तो वहाँ पर रेडियो बॉटन का इप्योग करते हैं आप लोग देखे होंगे मेल फिमेल में रहता है तो वहाँ पर हम लोग दो तीन ओप्शन रहता है मेल फिमेल और अदर्स का तम लोग मेल या फिमेल यह जो भी सेलेक्ट करना रहता है कि वह एक ही सेलेक्ट पार पाता हैं चेक्स बॉक्स चेक्स बॉक्स का प्योग हम लोग म अगर कोई मैं लिए कि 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 कौन कौन सा प्रोग्राइमिंग लेंगवेज आता है को वेबसाइट में दिया हुआ है और वहां पे लिखाई C++ जावा जावा स्क्रिप्ट तो आपको दो-तिन फो लेंगवेज आता होगा तो दो-तिन फो लेंगवेज को सेलेट कर सकते हैं और एक बाद धियान रखिएगा चेक्श बोक्स का प्रीयोग वहां भूसारे वेबसाइट में ऐसेप्ट इस प्राइबेसी पॉलिशी के लिए व लोड एक जॉपल देखते हूं टेक ओपन करता हूं याप इसको लोग रेडियो कर देंगे को रिडियो करने के बाद के मैं कोपी करता हूं यापना प्री मेश का देता हूं यहाप में जी करता हूं सेब कर देता हूं MS करता हूं показ प्रर्यक कर देता हूं में की प हर यहां पर प्र्र हल देखिया यह फेश कर देता हमेल मय्का लोगा यह दोनों हम्ट 612 if it's Clean होता है ऐसा क्योंlest रहे तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगा यहाँ पर नेम पास करेंग नेम एट्रिब्यूट और हम लोग किस के लिए बना रहें तो जेंडर के लिए थीकर शेये कि यह समझ जाएगा कि यह जेंडर जेंडर एक दूनों एक दूसरे से लिंक है तो एक बार में एक ही कोई सलेक्ट करेगा देखिए यह फिमेल है मेल है यह वल हड़ी है अभी देखिएगा तो यहां पर क्लिक करने का बाद सलेक्ट नहीं हो रहा है देखिए छोटा है किसी किसी पर्यों करते हैं लेवल टेग में दो एट्रिब्यूट होते हैं ट्र मेख यहां पर भी कर देंगे यहां पर देखिए जब फोर्म के बाहर है यहां पर देखिए यहां पर फोर्म के बाहर है लेबल तो यह इसमें आईडी है कि इस फोरम का भी नाम दे दे देते हैं कि स्वारम का फोरम वीक्तन का नाम बाहर दाओ किसी सरू आप किसीह लिए ही फोर मेर्म यह बहुन रहा है आनसी ग्लाइक है ऑदिकतर है अंदर वह लोग हो जाता dope कि अब ध्यान रखिएगा फोर में उसका डी देते हैं फोरं में उसका फोरूं का नाम देते यह अब देखिए हमको चाहिए कि मेल पर क्लिक करते हैं सांती किलिक हो दोसके लिए हम लोग लेबल टइक को शुरू करेंगा यहां से मेल को मैं कट कर लेता हूं कि यहाँ पर प्रेश्ट कर देता हूं और यहाँ पर फोर मं क्या करेंगे इसमें सब से पहले यहाँ पर आईडी द्रेते हैं आईडी में क्या देता हूं मैं लिख देता हूं यहाँ मुर्म पर करता हूं यहां पर मैं लेबल सब्स्पेंस प्रांड करता हूं अब यहां आइडी देता हूं जो एडी में कुछ भी सकते हैं वही इसमें भी लिख देना ठीक है अब में सेब करता हूं एक रिफरेश करेते हूं अब देखिये यहां पर क्लिक करणा। ना यह पर भी आपले इसमें भी विखादा ने देखिए टेक्ज फिल्ट को इसके लिए मैं लिए उसके लिए इन यहां पर फॉस्ट नेम लेंगे फॉस्ट नेम और यहां पर नेम में लिख देते हैं किस लिए लेते हैं किसके लिए ले रहे हैं फॉस्ट नेम या सी में यह पूरे नंबर को पास के दिये लिखावा जो भी है और मैं शेफ करते हों करने वाद रिफ्रे जो कर देता हूं कि दिखल में इस कड़ीक्टर करता है है हमें आगो में અંસન્ંથનદ અમસક്વરીક ৌર્ં અંથ્ફીં ર૭ણથ્ટ્ય નઋમ્ત टाइमेरे च्छेक भाख सीजी लिखते हैं और इसमें एक से ज़्यादा कर सकते हैं या सिद्व में एक में बैकटक देता हूं अःजिस में लिखता हूं ट्यूहहां टाइप में च्छेक अचविए पर सी क्लास मेने लिए इसको मैं कोपी किया उ इस यहां पर मैंने लिखा जावा आधétais आधर मैं लिखा कि अब इसको नेम कर सकती हैं पैसने कि लिए हम लोग बना रहे हैं तेश सब्जेक्ट है या कोछ भी इसका सेम सी प्लस प्लस भी अगर पास कर दिजिएगा कोई दिखक्त नहीं है क्योंकि चेलिए हम लोग कर रहे हैं नें में हम लोग देतेंगे जावा और यहां नें में देतेंगे पाई तन करते हूं से एक करना करते हूं और देखिए यह त्यवक्रव इसको इसलिए प्रियो करते हैं अभी करने के लिए यहां पर हो जाए तो उसके लिए लेबल टेक अप्यो करता हूं कि इन सब के बीच एक मैं अस्पेस देने के लिए ब्रेक टेक कर देता हूं और इसी प्लस प्लस को हम लेबल टेक के अंदर क्लोज करते हैं कि यहां से मैंने कट किया करेंहें मैं पेस्ट कर देता हूं और यहां पर आउडी देता हूं आईडी सीप्लस-प्लस फेलर लेक देता हूं खुछ भी लेख कि यहां से भी हो जा रहा है यहां से भी हो जा रहा है लेबल टैप्योंग यहां किया जाता है की कार यहाँ कर दोफ में सब्मीट सब्मीट का परियूट करें Awake सब्मीट कả में इन्पूट टाइप में सब्मीट है मैं सेबकर ऑसमे करने के बाद मैं रिक्रेश करता हूं यह देखिये सब्मीट आ गया एक लाइन में यहाँ पे ब्रैक 취ef कर दो industry कर देता हूं अब आपको सब्मीट के जागा इसका अगर कुछ नाम चेंज करना होगा तो क्या इससे चेंज करेंगे भैलू लिखेंगे और यहां पर मैं लोगिन लिख दूँगा तो इसका यह बैलू चेंज हो जाएगा रिफ्रेश करें देखें लोगिन हो गया सेब करता हूं रिफ्रेश करता हूं एक चीज मैं देखा देता हूं यहां पर मैंने नाम लिखा रजनीश और यहां पर मेल सेलेक्टी है और लोगिन करते हैं तो यहां रजनीश जेंडर में ओन लिख रहा है तो इसको पता ही नहीं चला कि यह मेल है कि फीमेल है तो उसके लि लुख लिखे हैं जेंडर हैं यहां प़ेलू किसके लिए है यह मेल के लिए है और मैं यह सो पता है यह अब मैं में refresh करता हूँ एक बार और यहां पर नाम लिखता हूँ रजनीश यहां पर mail करता हूँ login पर क्लिक करता हूँ देखिए फर्स्ट नेम रजनीश और जेंडर में mail दिखाई दे रहा है फोरम अट्रिबूट में एक अट्रिबूट आता है जो कि PHP language में हम लोग इसका करते हैं पर इसको मैं HTML के माधियम से बताने का मैं प्रयास्ख़र होगा यह आपको PHP में ही किलियर होगा इसका इप्योग हम लोग जब डाटा अपलोड करते हैं तो कहां पर जाता है कैसे स्टोर रहता है उसके लिए हम लोग यहां से एक्षण टेग का इप्योग करते हैं यहां पर एक्षण टेग है यहां पर हट्पूट.html कराम से मैंने के वेपेज बनाएं बस यहां पर खल लिखें यह और फोरूम इस सब्मिटेट बस कुछ नहीं लिखना है एक्षण में आपको लिख देना है कि जिस पर ही इसका लुका तो इस पर चला जाएगा कि सेप करता हूं और रिफ्रेश किया मैंना यहां पर मैंने डीडी माने लिख दिया और मेल जिसी मैं लोग इन पर क्लिक कर देता हूं देखिए और फोरूम इस सब्मिटेट आ गया ठीक है अब देखिए इसके इतने सारे अट्रिबीट औ क्या होता है तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं बस टार्गेट मैं देदी जिएगा उसको ओपन कराने के लिए कि यहां ओपन करा रहे हैं ते पारा पर याप सब भी इसको प्योक जिएगा मैं एक बता देता हूं यहां पर मैंने टार्गेट लिखा और स्लेश ग्लेंक मैं सेब करता हूं सेब करने के बाद यहां पर मैंने कुछ भी लिखा और मैं लिखा लोगिन कर देता हूं यहां पर यह सेम रागिया पर यह नाड़ पेज में खुला और यह और फॉरम ही सब्मिटेड हो गया ठीक है मैं में ठ़ट एट्रिपूट में दो एट्रिप्इट होता है इसमें एक आता है गेट और एक पोस्ट डेट मे। हटपीद ुदूहजर Eliot प्रतार्टर तक ही वरल का लिमिट होता है यह अक्र सेंसेटिव डाट आटा को अपलोड करने के लिए परियोग नहीं किया जाता है यह नहीं होता है जबकि पोल्ट डाटा सिकोर होता है और इसमें कोई लिमिटेशन नहीं होता है और यह से कोटी परफसर भूत अच्छा माना जाता है चलिए दुरनों में कि अंतरे जनते हैं अब यहां पर देख लिए ज़िए उसे पहले में एक और चीज बता देता हूं इन्पूट में मैंने लिखा और टाइप में यहाँ पासवर्ड यहाँ पे मैंने लिखा पासवर्ड और नेम में दे देता हूं पासवर्ड और सेफ कर देता हूं सेफ करने के बाद एगवरी फ्रेस किया टीट करता हूँ तहें नाम भी दिया मैल भी दिया उसका पासवार्ट भी दिया उसके लिए हम क्या करते हैं यहांपे लिखते हैं और में लिखते हैं में और यहां पर गेट और पोस्ट पोस्ट गेट वाला डिफोल्ट जैसा दिख रहा है वैसे ही रहता है उसमें डाटा दिखाई देता है पर पोस्ट में नहीं दिखाई देता है मैंने सेब किया अब मैं रिफ्रेश कर देता हूं और यहां प पाता है और मैंने प्रेस्ट किया और इंटर कर देता हूं अब देखिए मैंने कुछ भी लिखा यहां मेल और यहां पर मैंने पासवर्ड लोगिन करता हूं यहां पर कुछ नहीं आया अब मैं यहां पोस्ट के जगा केट कर देता हूं और मैं सेफ करता हूं सेफ करने के यह सब दिखाई दे रहा है बस जी दिखा पॉस्ट का प्रिकर ञप्रटें संसे टिब के लिए देखिए अवसी औहां लोग देखेंगे आउटो कंप्लीट अगर मैं ओफ कर देता हूं अब करने के बाद सेफ करता हूं सेफ करने के बाद इसी मैं रिफ्रेस करूंगा यह देखिए जो पहले डटा आ रहा थो सब नहीं आ रहा है बाइड डिफोल्ट यह ओन रहता है ठेका अब देखेंगे हम लोग नो भेल डेट क हूं रिकॉर्ड अब मैं सेफ करता हूं ऍज्थ करने करता हूं तो यहां पर देखिए तो यहां पर मैंने कुछ भी लिखा मैम इल घाक्सदीन श्क्राइब वीद दीशाई ठीक है इसको बोल रहा है बहरने के लिए जिसमें रिक्षर लगा दिया पहले क्या होता था है रिक्षर को मैं हट देता हूं कोट ना सेब किया रिफ्रेस्ट किया मैंने यह भी खाली दिया और फिर भी लेलेगा देखिए नमस्क्राइघ्ण में तो कुछ नहीं लिया पर जब से मैंने required इसको दिया है तब से रिक्वाइड मांगे कि इसको देना ही पड़ेगा अगर नहीं इसको कुछ भरिएगा तो यह मांगेगे यहां पर मैं कुछ देता हूं लोगिन करता हूं तो यह ले लेगा देखिए चाहते हैं कि अब हम लोग जानेंगा नो बेलेट के बारे में इसमें देखिए हम लोग पासवर्ड में तो require लगा दियें पर हम लोग फोरम में अगर लगा देंगे तो यह पूरे जो भी डाटा आपके इस फोर्म के अंदर है उसमें भैल डेशन हट जाएगा मैं सेब कर देता हूं यह देखिए रिक्वाइड में है अभी पर अब देखिए जिसी मैंने नो भैल डेट लगा दिया भैल डेशन हट जाएगा रिफ्रेस्ट कर द देखिए तर नहीं होगा इसको सबसमखे किजिए कर लोग नो भैल डेट में आठा देता हूं कि वोरम कोछ और इलमेंट है चलिए करके हम लोग जानते हैं कुछ के बारे में हम लोग जान चुके हूं अलेक्ट इलमेंट का प्रियोग हम लोग ड्रोप डाम लिस्ट के लुख बना रहे हैं और एक आइडी देदेता है इसलिए देदेते हैं क्योंकि यूज लेवल में हम लोग को क्लिक करने के बाद एक काम हो जाया है यहां पर नेम में देता हूं यह लोग कार करीभी बना रहे है तो इसका ओप्सन में देते हैं आक बहुंसें में देब लीडिव करने को बाद बहुंद हाएगा और नाम में देदेते हैं कि आंदर जो लिखा हुआ है यह जो दिख रहे हैं यहां से यहां तक है यहां से यह तक को देखाने के लिए पर बेलू के अंदर जो भी दिखा है डाटा बेसमा स्टोर करने के लिए परियोग करते हैं अब देखिए अगर आप चाहते पहले सिंस सेलेक्टेट हो तो एक चीज पर सेलेक्टेट क्लिक कर लेजिएगा तो आटमेटिक सेलेक्टेट आ जाएगा तो चलिए हम चैंपल में आटा देता हूं वर्ना यह कंफ्यूजन प्रेदा कर देगा ठीक है और यह भी येट पोस्ट वाएगारा जो भी है उपर से यह सब याटा देता हूं अब यहां पर हम लोग ओप्शन देते हैं कितना ओप्शन देना है दो तिन दे देता है अब इसके अंदर जो भी लिखेंगे वो यूजर को देखाने के लिए और इसके अंदर वैलू के अंदर जो भी जाएगा वो डाटा बेस में स्टोर करने के लिए ठीक है यहां पर मैं ओपर लिख देता हूं यह यूजर देखेगा इसके अंदर फिबो लिख देता हूं य तो यूजर देखेगा पर बेलू के अंदर ये डाटा बेस में स्टोर करने के लिए अब हम लोग को सेफ करेंगे सेफ करने के बाद देखिए मैंने लेबल नहीं लगाया मैंने लेबल टेंग नहीं परियों करता हूं भी देखिए यहां पर इसलेक्ट हो रहा है अब चाहते हैं कि किसी में पहले सेलेक्टेड हो मैं चाहता हूं कि यह ओपो ला में पहले सेलेक्टेड हो अब मैं सेफ करता हूं सेफ करने के बाद देखिए ओपो बाइडिफोल्ट सेलेक्टेड आ गया नहीं तो क्या हुता था कि यहां पर मैंने सेफ किया रिफ्रेश किया थो विक्टेड हो आ रहा था अब लिख दीजिएगा तो पहले से उसलेक्टेड आएगा जिसमाइगा अब देखिए बीस वन बेलु बेलू में ह उसका साइज ले लेता है अगर इसमसाइज में जितना देंगे तो वह तना ही इसो करेगा और एक है अगर ब्लूटिपल देंगे तो आप मॉल्टिपल सब्सक्राइब कर सकते हैं चलिए में दखाता हूँ इसके लिए यहां पर जाएंगे और सेफ करने के बाद रिफ्रेस करेंगे ते देखिए दो दिखने लगा और भी बहुत सारा चीज हो सकता है अब देखिए गल्याम करेंगेंगा धर टरणका मिलड़ेस करेंगेंगेता। यहां पूर को भी हैंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगे मुल्टिके करेंदर्ब सेफ करेंगें। यह देखिए multiple select होने लगा यह देखिए multiple select हो रहा है यह पूरे को भी select कर सकते multiple के मदद से टेक्स्ट area या element के मदद समलो multiple line input लेते हैं उसमें आपको row और column define कर देते हैं जितने row का चाहिए जितने column का चाहिए एक यह row में जितना value देते हैं वो number of line देगा अब column में जितने देंगे उसका width बताएगा अब इसके नीचे मैं text area लिखता हूं text area अभी देखिए by default यह 10 और 30 आ गया तो मैं save करता हूं save करने के वाच repress करता हूं यह देखिए पूरा आ इसमाँ इसके इंदर में कुछ लिख देता हूं देखते हैं दस जो भी थे बताता है यह देखिए दस हो जाएगा ठेका लेगे बटन इल्मेंट बटन इल्मेंट का प्यों हम लोग अधिकतर जावास्क्रिप्ट की मदद से करते हैं तो मैं कि बटन बनाना बता देता हूं जब जावास्क्रिप्ट पढ़िएगा तब इसका प्यों सबुने जाएगा इसे मैं देखा देता हूं को क्या कहाना चारहों मैं मैंने बटन लिखा बटन यहाप लिखा क्लीक है अट की सेब कर दो सेब करने बदर इलम भादे रिफ्रेस करता हूं बैसमें च्जों में प्रकला दिख्षा घव कि और अब भीटम बन गया देखे फिल्ड सेट एन लीजेंट इलेमेंट इसका प्रियोग हम लोग कुछ एक फोर्म बनाना पड़ेगा मेरे पास है कोई फोर्म का इंडेक्स हां यह वाला देखी इंडेक्स एकस टीमेल इसको मैं कोपी पात करता हूं मैंने पहले से फर्म बना रखा है पराना वीडियो में मैंने देखाया वे था अब मैं क्या करता हूं अब मैं चाहता हूं कि यह जो मेल और फीमेल है यह जो नाम और मेल फीमेल जो लिखा है यह परस्नल डटा में मैं रखना चाहता हूं और यह जो है एम आई वगरा इसके लिए कुछ नहीं करना है हम लोग को यहां पर सबसे पहले तो फरम के निचे फिल सेट लिखना है और यहां से जो कुछ़ एक Beef कट कर लेता है कट करने के बाद हम लोग कहां तक इसको सेलेट करेंगे मेल फिमल तक हाँ यह देखिए यहां तक आइसको में रिफ्रेस कर देता हूं देखिए अभी ऐसा आ गया अब यह तो अलक्स इसका डिजाइन बना दिया इसका हम चाहते हैं कि फिल्ड जाएटों है इससे का ड़ाटना ले रहे हैं तो इसके लिए हम लोग फईलडंट के नीचpora लिजहएंगे ओ लिजह यहां पर लिख देंगे पर्सनल डाटा पर्सनल डाटा और सेब करता हूं और रिफ्रेस कर देता हूं यहां पर आगया पर्सनल डाटा लिखा हुगा अब नीचे वाला कि यह अदर डाटा में आता है तो इसको क्या करेंगे यहां से मैं फिल्ड सेट को ओपेन करता हूं यहा करता हूं और रिफ्रेश करतेता हूं यह देखिए इसका यही काम था यह देखिए इन्पूट टाइप बहुत सारे इन्पूट टाइप है अब देखिए क्या है मैंने बताया थे पहले कि वीडियो में कि कुछ की मांच इंपूर्टेंट है इसका बाद बहुत सारे भी है देखिए यहां टाइप में बटन लिखिएगा तो बटन हो जाएगा चेक्स बॉक्स का बात कर लिए है कलर लिखेंगा तो एक कलर का डबा जिससा खुलेगा उसमें कटान कर सकते हैं डेट के लिए है डेट टाइम लोकल के लिए है इसको इमेल सलेक्ट की जिये तो इंब ले सकते हैं फाइल फाइल जेसकते हैं तो आप multiple select कर लिए गा ना बगल में तो इससे multiple file select कर सकते हैं हो सकते हैं यहां पर यहां पर मैं बता दे रहा हूं hidden का प्रियोग जिसमें की जिएगा तो hidden हो जाता है type image करिएगा तो image आपको select करने को मिलेगा इसमें month है नंबर है password radio रेंज मिलेगा रिसेट रिसेट बटम वहां परियोग होता है जब किलिक करते हैं तो data पूरा फोरों में देखा हो कर रिसेट हो जाता होगा और search box से यह तो इसके लिए search लिखते हैं submit बटन वह बता दिए यह टेलिफोन वाला है टेक्स वाला है टाइम के लिए URL लिखेंगा और विक के लिए है यह कि करके चलिए जांपल जानते हैं यह by default टेक्स ही आता है लिखा पर उसके अंदर हम और type password password लेकिर हैं तो बस password बंगता है पीछे के वीडियो में हम लोग देखें चयां है Input type submit submit वाला भी हम तो बताई दिया है बस submitted data हो जाता आई input type reset reset define a reset button that will reset all फॉर्म वैलू दिया डिफॉल्ट वैलू देखिए रिसेट बटन का जब भी क्लिक करेंगे तो जो भी डाटा आपके फॉर्म में भरा होगा वह आटमेटिक हटा देगा चलिए देखते हैं अब मैं इसके नीचे आ जाता हूं यहां पर लिखता हूं इनिपूट टाइप में लिखता हूं रिसेट और मैं सेब करता हूं सेब करने एक बाद रिफ्रेश करता हूं और देखिए आप मैंने कुछ लिखा यहां पर मैंने कुछ लिखे यहां कुछ लिखा अब जैसी मैं रिसेट पर क्लिक करूंगा पूरा डाटा रिसेट हो जाएगा ठीका है यह आप कहीं फोर्म अप्लाइब कर रहे हैं तो देखें भी होगा यह देखिए इन्पूट टाइप कलर कलर का इपी होगा है यह देखिए इसका आपको जावा स्क्रिप में कई प्रोजेक्ट बनाए हो तो वहां पर इसका प्रियोग होता है पर मैं बता दे रहा हूं कि यहीं पर मैं लिखता हूं इन्पूर्ट टाइप में सी ओल वार नियुए वार लिखने हैं हम लोग को ठीक है सब करता हूं और रिफ्रेस कर देता हूं यहां मैं पर देखिए कलर पीकर का यह सब बहुत सारा मैंनु जूं कर रखा है फड़ा कम करता है देखिए के कलर फिकर का गया यहां से कलर सेलेट कर सकते हैं यह आपको आने ओले टाइम में समझ में आगा इस सब का क्या बहलू है बहलू का क्या काम है कर वा बहलू का बहलू कर दो यह के आने वे धा अब लोग इन्पूट रिस्टेक्शन को बार हम जानेगे और चेक्ट है चेक्ट है स्पैस देट एन इन्पूट फिल्ट सोल्ड भी प्री सेलेक्टर वें दपेज लोड चेक जिसमें लगाएंगे तो जसी इन पराउजर अब मैं Kया करता हूँ मेरेल वाले में पहले से मैं लगाद दता इसको हम लोग चेकबौक और रीडियो बोकॉस कसाथ हूं लोग यूज़ करता है। video बटन पिसाब्य सनध डिसेबल। जिसमें भी लग जाएगा वह आतुमेटिक ही डिसेबल हो जाएगा उसमें आफ कुछ लिख सकते हैं या कि यह देखे disappears प्राइब लगा दूँगा जांसे फर्स्ट-नेम में अगर मैं लिख दून लिखेंब'd और मैं सेब करता हूं सेब करने के बाद रिफ्रेश कर देता हूं आप में इसके अंदर कुछ नहीं लेख सकता हूं मैक्स मैक्स और मिनिमान हम लोग जब रेंज में बताऊंगा तब मैं बताऊंगा और पेटर्न यह रेजिक इस्प्रेशन है जो आप करता है और रिखायड तो सब्सक्रामट करें सत्तों आप्ड़ में याजया आयगा जंबठाव पड़ते जएगा बतारहू हुए मैक्स लेंत देख लेक Champ अर्माथ तो is इसको मैं पहले डिसेबल हटा दाता हूं और मैं श्रेफ करता हूं स्भकर नएवड रिफ्रेश करता हूं इसे में देखिए बहुत है य॥ बहुत लिख सकते हम लोग read only लिखते हैं वो read के और पठने के लिए हो रहा जाता है जिससे किसी को मैंने मैंने को मैंक्सिंट करता हूं और यहां पर read only लिखता हूं सेब करता हूं अभी तो कुछ पाता नहीं चल रहा है रिड उन्ली मैंने खिंग देख्या अब देखिए इसके अंदर मैं कुछ नहीं लिख पाराहूं रिड ऑपस पढ़ने के लिए रह दाएगा उसे अंदर कुछ आप नहीं कर सकते हैं हाँ अगर आपको कुछ कराना है तो आप कर साथ सकते हैं बहलू को मदद से चलिए बहलू के एक जंपल भी हो गया और राज में सेप किया और बस यह देखिए राज आ गया अब इसके अंदर में काट पॉप नहीं कर सकता है बस वाले कुपी यहां से कर सकता हूं ले कुपी क से तक रहेगा इसमें कितना डेट से कब तक आपको लेना है उसको भी हम लोग इसमें ले सकते हैं मुथ टैप में डेट लिख देता हूं डव्याज कर देता हूं से लिए अभी में जहां मनता जितना मतितना कर सकता हूं 22 24-25 ठीच्छ वी में जा सकते दूजर साथ तक मे क्या कर देता हूं, अब देखे मैं मिनिमम लिखता हूँ, मिनिमम लिखने के बाद heb डूंहगे, अब़र दस तरीकragt, अब मैं इस से नीछे आएया नहीं कि इसको करेंगे तो. अब मैं रिफ्रेश कर देता हूं, देखिए 2020 ये अक्टूबर, अब उससे नीच आएगे नीज दस तरीक लिखेते हैं, देखिए मैं नो तरीक भी निशसेलेट कर पा रहा हूं, अगर मैं इसको मैं अई दसो महिना है, अई दस तरीक है, अगर मैं इसको बीच कर दूँ, बी मैं अब देखिए अब इस स्थाइट से पीछ नहीं पा रहा हूं अगर हम मैकिसिमिम पंस कहा करना चाहता हूं करका हम अभी मैंने कुछ यह नहीं किया है यह देखिए अभी हम लोग कहां तक चले जा रहें दूज़शो बीस तक अगस्त में 17 तक चले जा रहे हैं पर हम चाह रहे हैं कि मेरा 2021 में हुआ पर चौन्था महीना तोस से ज्ज्यादा न जल इसके लिए मैं सेप करता हूं और रिफ्रेस्ट परता हुँ अब देखिए 2021 किसा मार्स आगया और अपरील आगे यह देखिए आगे कहट गया अब देखिए रेंज का क्या है रेंज में हम लोग सलाइडर इससे बन जाते हैं इससे हम लोग जावा स्क्राइब बहुत सारे चीजों का परियोग करते हैं भेलू लेने के लिए इसमें में मेक्सिमम है इन पूट टाइप में मैं लिख देता हूँ रेंज मैंने सेट किया और मैंने रिफ्रेश किया अभी देखिए यहां तक है पर अगर मैं मीनिमूम कर देता हूं मैंने किया जीरो और मैक्सिमम कर दूँगा एक हजार ठीक है और मैं रिफ्रेश कर देता हूं यह देखिए अभी आपको नहीं पाता चाहरा पर जावास की मादियम जिसका कोड को एक्सेस कर सकते हैं इसमें एक और भेल हुआ था अस्टेप अस्टेप में आप करिए गाना तो यह कितना बड़े मैं सौ करता हूं सौ करने के बद में रिफ्रेश करता हूं अगर मैंने देखिए क्लिक करूंगा यह का स्टेप बड़ेगा ठीक है सौसो करके बढ़ेगा यह आपको Javascript में कॉंस्ट के लिए रहोगा मेरे जवास्रिक को पर रजेट दिखियेगा इसमें मैं बताया है देखिए टेट्र टायम लोकल है इसको मैं बता रहा हूं देखिए इन्पूट टाइप इमेल है इमेल से आपको इसमें से आप इमेल लेते हैं अगर विदाउट इमेल कर रहेगा तो आपको इरसो करने लाएगा देखता हूं कि इंपूर्ट टπό में मैंने कि या इमैल और सेब्स करने भाद रिक फ्रैस और करता हूं कि यहाँ पर राज लिखता हूं नि आ या ऊड़्कर का बना ले था हूं इंपूट टाइप सब्मिट करता हूं रिफ्रेश करता हूं मैंने यहां लेका सब्मिट करता हूं यह देखिए क्या बता रहा है कि एड़ रेट नहीं है तो एड़ रेट जीमेल.com यह आप कोई इमेल बन गया अब सब्मिट हो जाएगा ठीक है देखिए इन्पुट टाइप है इसके म इसके में देखिए और इन्पुट टाइप में मैंने फाइल देखिए फाइल देने को सेब करता हूं और यहां पर मैं रिफ्रेश करता हूं यह देखिए चूज का अप्शन आगया और मैं ब्रेक टेक देखिए देता हूं सेब करता हूं और फ्रेश करता हूं अब देखिए चूज का अप्शन आगया इसमें से आपको क्या कुछ भी सब्सक्राइब कर सकते हैं इसको मैं सब्सक्राइब कर सकता हूं फाइल में कोई भी वी डीओ ऑडिओ जो भी करना होगा वो सलेक्ट कर सकते हैं अभी देखिया आप चाहिएगा तो में मों टीपल अइन नहीं कर सकते हैं मैं पर डिये करके कर रहा हो ठीडे पर नहीं हो इसको मैं देखें यह यह दूनों मैं तीन रोस सबको में सलेक्ट पार रहा हूं तीन फाइल हो गया अगर आपको इमेज करना होगा तो इमेज क्यों लेना होत एस्ट लिखेंगे एसे अप्लिखने के बाद आए में अची रहते निया अस्टार का मतलब सारे परकार का जो JPG, PNG सारे image को select कर देगा इसको मैं refresh करता हूँ या पर देखिए मैं select करता हूँ या image select कर पारा हूँ अब मैं आपको audio नहीं select करता हूँगा किस फाइल में है free music हाँ देखिए free music वाले मैं नहीं आ रहा है कि कुछ दिखे काई नहीं अगर मैं या image का जगा audio में select कर देता हूँ उस select करता हूँ अब मैं यहाँ पर refresh कर देता हूँ इसका बाद हमको यहाँ पर देखिए image नहीं देख रहा है अब मैं किस में गया था free music अब देखिए image मेरा दिखने लगा अब मैं image select कर सकता हूँ वहाँ पर वीडियो देना होगा तो वीडियो भी देख सकते हैं और एक चीज़ है यहाँ पर हम लोग first name में अगर यहाँ पर आउटो फोकॉस दे देंगे और मैं सेब कर देता हूँ इन्पूट type number और नेम तो पता ही क्यों देता है मिनिम्मुं कितना करेक्टर यह और maximum कितना करेक्टर यहां पर मैं लिख नो नंबर लिखने बाद मैं सेबुले साथ परकरने बाद हो उसके अंदर मैं यह वी चोटे नहीं लेख सकता। कि लंबर ही लेख सकता हूँ, मैं यह ए गणदा tulee है, यह यह देखिए इंपूट टाइप टैप साथ सर्ष सर्च लिखेंगा तो सब्रया जैगा इसमें यह सर्च लिखता हूँ, सर्च लिखने बाद मैं सेपको करने के बाद मैं रिफ्रेस्ट करता हूं यह देखिए सर्च करने वाला गया देखिए आपको यह सर्च खिल आ गया देख लिए यह देखिए टेलीफोन वाला इंपूट टैल लिखेगा तो टेलफोन आ जाएगा पैटर्न ने रेजक्स का है हम आगे बताएंगे यह देखिए टाइम लिखेगा तो इसमें टाइम आपको आ जाएगा मैं देखा दरहा हूं है मैं इनपूट टाइप टेलेक लग देता हूं तंहीं है कि टाइथ है टाइम अमें को सब्सक्राइम करता हूं अब मैं यह सेपक्रेश करता हूं आ पर टैक्क के लिए ए लिए खिर तेलीफोन के लिए है इसमें टेलफन में आप दोनों सेलेट कर सकते हैं वहां पर इसलिए सेलेट पर पार रहा है से क्यों को टेलफन में हम लोगो पैटरन देना पड़ता है यह देखिया आपको यूट्यूबर होंगे तो आप इससे रिलेट जरूर कर पार होंगे कि चाहां पापी इवारल मंगता कि आप अपने चैनल का यूवारल अंको देदीजिए वहां पीसी कपरियों कर देता है इसी फिल्ड से वह देखिए हैं आप है देखिया मैंने यह लिग दिया ऐसे हम मैं सब्मेट कर देता हूं तो नहीं ले रहा कि प्लीज इंटर यूवरल विए मैंने वाइल को कौपी कर दिया थो ये काम कर गया ऐसे कर यह यह काम नहीं करेगा यह विक लिखिए गा तो भी ना जाए गा जाए गां लग्रिए वाला तो हम बता यह भी में कर दूँब हें लोग बता चुक है तीछ असलिज भी जरी हो पड़ने के लिए रहता है यहां पर देख लिजिए यहां पर दिखना प्लेस ओल्डर मुझा एक चीज हम लों लिखते कि यहां पर लिख देंगे इंटर यूर नेम तो आपको दिखेगा हलका मैं देखा देता हूं जंपल में अच्छे से समझ में आएगा यह अटा देता हूं यहां पर लिख कताँ मैं है पलेस होल्डर प्लेस होल्डर डानिग्ट करनें को बातहूं पर इस देंग्स अप्लेवर जि सी हद लिखेगा फर्यक्स और करते हुं इंटरियोड देट इंटरियोर मॉवाइल नमबर इस सब के लिए वाहाप प्रयोग करते हैं रिक्वाइड भी बता चुक्या स्टेप्स भी हो गया ओटो फोकस भी हो गया हाइट और विथ तो पता ही है किसका हाइट और विथ बढ़ाना दाता है इंटरिब्यूट पर फिर डिस्ट में और आटा शीज लिए यहाप निचे देखिए और आपशन में बहुत वह सार रही है हम लोग बनाएं यह सब ब्राउजर है ब्राउजर के लिए हम लोग बना हैं तो यह सब ब्राउजर यहां पर लिख दिया है और इसी आईडी को लिस्ट में पास कर दिया चले जैंपर में वेखते हैं करता हूं यह इस वाला मैं पाथ करता हूं इसको और इसमें आता हूं इसमें बहुत कचड़ा हो गया है अब इसमें मैंने क्या कर दिया यहां पर मैं देखिया data list open कर दे close कर दिया और मैं option लिखता हूं और इसको मैं copy कर देता हूं और यहां पर मैं लिख देता हूं अब अब देखिया बहलू में इस उसका बहलू देते हैं इसी वाले को सिंप पास करते हैं जब हम लोग upload करते हैं अपने data को browser में तो उसके लिए ठीक है इसको मैं copy करता हूं यहां पर मैं paste कर देता हूं और data list का एक id देता हूं अब देखिये यहां पर आगी है एक पाल और यह सर्च करता है कि इस नाम से और भी है कि नहीं है जिसे की मैं copy करता हूं प्रेस्ट करता हूं और यह डावल पी कर देता हूं सेप करता हूं और रिफ्रेस्ट करता हूं देखिये मैंने यहां से पहले एपल को सेलेट कर दिया अब जिसी मैं करूँगा यह उससे रिलेटेट्ट के देखिये बैलू के बज़ाद से आ ईसट दू नाम गोः चा रहा है यह कर दो एक है मैंने का दिया अब मैं सको रिप्रेस्ट कर देता हूं अब देखिये यह apple फोला आया जिसा मैं प्लिक करता हूं तो इसे मैं इसे मैं cut भी कर सकता हूं पर मैंने AWP फ़ला select यह जिसे इसको क्लिक करता हूं यह wp plus apple यह search बार कि तार रहा काम करेगा कि यह दोनों इसे तो देखिएगा जो अच्छाला ता लाइक करें से पर सब्सक्राइब थैंक्स वाची